हम आपको आज एक तरीका बताएंगे जिससे आप ऑलमोस्ट फ्री में या फिर फ्री में ही अपना एक डीमैट और trading account क्रिएट कर पाएंगे। यहाँ पर एक्चुअली दो ऑप्शंस निकल के आते हैं कि आप एक फुल ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट खोल सकते हैं या फिर एक डिस्काउंट ब्रोकर के साथ खोल सकते हैं। Upstox एक काफ़ी ज़्यादा रिकॉग्नाइज्ड डिस्काउंट ब्रोकर है जिसके यहाँ आप एक trading as well as demat account बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताएंगे कि किस तरीके से आप Upstox का अकाउंट खोल पाएंगे। एक 10 मिनट के अंदर डिजिटली घर बैठे बैठे ही अकाउंट आपका खुल जाएगा और साथ में आपको काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिल सकते हैं और आप अपना आईपीओ में, स्टॉक्स में ट्रेड कर। आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा और जहां से आप स्टेप बाय स्टेप पूरा जो ओपनिंग का प्रोसीजर है वो देख पाएंगे। Let's get started. और अगर आप चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक करिएगा अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। Let's get started on to the account opening procedure. जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है उस पर क्लिक करिए और आप पहुंच जाएंगे इस तरीके के एक डैशबोर्ड पर। ये जो डैशबोर्ड आपको नजर आ रहा है वहां पर आपको दो चीजें नजर आ रही होंगी, एक है आपका ईमेल एड्रेस और दूसरा है आपका मोबाइल नंबर। वही ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर डालिए जो आप फ्रीक्वेंटली यूज कर सकते हैं, बैंक के साथ ओटीपी के साथ लिंक किया हुआ है, क्योंकि ये आपका पूरी तरह ट्रेडिंग और बैंक अकाउंट, demat account है, तो इसको आप लाइटली मत लीजिएगा। सारा ओटीपीज ईमेल का एज वेल एज मोबाइल का आपका इसी नंबर पर आएगा, वही डालिएगा और सेंड ओटीपी कर लीजिएगा। जैसे ही आप सेंड ओटीपी कर लेते हैं, ओटीपी आपके पास आ जाएगा, उसको आपको डाल देना है और वेरीफाई करके अकाउंट क्रिएट करने का प्रोसेस को शुरू करना है। फटाफट देखते हैं क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे और क्या क्या भरना है। शुरुआत करने में सबसे पहली चीज आपको डालनी होगी अपना PAN card number. PAN card number mandatory है अलॉन्ग विद आधार कार्ड। अगर वो आपके पास नहीं है तो आप अकाउंट नहीं खोल पाएंगे। पैन कार्ड डालिएगा, फिर डेट ऑफ बर्थ डाल के नेक्स्ट कर लीजिएगा। इसके बाद कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आपके बारे में जाना जा रहे हैं, जो है आपकी basic profile, male female single, आपका इनकम, ये आप अपने हिसाब से भर सकते हैं। साथ में इंपॉर्टेंट ये है कि आपका ट्रेडिंग एक्सपीरियंस और आपका पॉलिटिकल एक्सपोजर, वो आप नो करिएगा। Most probably majority of us are not politically exposed. फटाफट आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आपके पास आती है कुछ ऑक्यूपेशनल डिटेल्स। अगर आप बिजनेस हैं, जॉब हैं, स्टूडेंट हैं, वो डालिएगा। फादर नेम बहुत करेक्टली डालिएगा जो आपका पैन कार्ड पर है, क्योंकि ये वेरिफिकेशन के लिए हेल्प करेगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज है कि is your country of taxation India. 99% लोग जो ये वीडियो देख रहे होंगे उनका इंडिया होगा, टिक करिएगा। फिर आप आगे बढ़िएगा, टर्म्स एंड कंडीशन को पढ़ के टिक करिएगा और नेक्स्ट पर बटन दबा दीजिएगा। जैसे ही आप नेक्स्ट का बटन दबाते हैं तो आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा कि आप एक फ्री स्टॉक जीत सकते हैं Upstox के द्वारा। आपको येस करके आगे बढ़ना है और इसके बाद एक डिजिटल सिग्नेचर का ऑप्शन आएगा। स्क्रीन पर ही, टच स्क्रीन पर आपको एक अपना डिजिटल सिग्नेचर अप्रॉक्सीमेटली जैसी आपकी सिग्नेचर है वैसे आपको कर देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट का बटन दबा देना है।
जैसे आप नेक्स्ट का बटन दबाएंगे, अब आएगा आपका Aadhaar card and KYC verification का स्टेज। यहाँ पर upstox और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डिजी लॉकर का टाइप है। यहाँ पर आपने अपना आधार कार्ड को अगर मोबाइल नंबर आपका दोनों का सेम है तो आपका डिजी लॉकर का अकाउंट ऑटोमेटिकली फटाक से क्रिएट हो जाएगा। तो आप connect your DigiLocker with Upstox पर क्लिक करिएगा, क्योंकि ये बहुत ही आसान सिंपल तरीका है डिजिटल वे में अपना KYC complete करने का। जैसे आप यहां पर जाएंगे तो इस पेज पर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर डालना होगा। अपना आधार कार्ड का नंबर डालते ही नेक्स्ट क्लिक करने पर आपको एक OTP आएगा। ये OTP उसी नंबर पर आएगा जिस पर आपका आधार और मोबाइल नंबर लिंक्ड है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है उसका लिंक होना आपके लिए। फटाक से ये करने के बाद कंटिन्यू करिए और आपको कुछ परमिशंस मांगेगा, क्योंकि upstox और डिजी लॉकर का इंटीग्रेशन करके KYC को कंप्लीट करना है। वो करके नेक्स्ट करिएगा। जैसे ही आपने नेक्स्ट करा तो यहां पर आ जाएगा कि अब आपको कैमरा ओपन करके एक फोटो यानी एक सेल्फी देनी होगी। यहां पर upstox आपको क्लियरली बता रहा है कि सेबी की गाइडलाइंस के लिए ही आपके आधार कार्ड के नंबर का इस्तेमाल किया जाएगा। फटाफट नेक्स्ट करते हैं, सेल्फी ओपन हो जाएगा, सेल्फी ले लीजिएगा, एक्सेप्ट करिएगा। ये करने के बाद आपको बैंक अकाउंट डिटेल्स डालने हैं। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसी के द्वारा आप अपनी तरफ फंड्स लोड कर पाएंगे, विड्रॉ कर पाएंगे, ये सारी चीजें कर पाएंगे। तो बैंक अकाउंट डालना है, IFSC डालना है, बैंक अकाउंट नंबर को दो बार डालना होगा, कंफर्म करना होगा, सेविंग्स करंट को मेंशन करना होगा, नेक्स्ट करके कंप्लीट करना होगा। बट ध्यान रखिएगा ये जो बैंक अकाउंट आप डाल रहे हैं उस पर आपका नेट बैंकिंग, UPI ये चीजें एक्टिवेटेड हों, क्योंकि इसी तरीके से आप ऑनलाइन बैंकिंग और ऑनलाइन ट्रेडिंग का पूरा इस्तेमाल कर पाएंगे। फटाफट आगे बढ़ते हैं। ये करने के बाद आपके पास ऑप्शन आ जाएगा स्क्रीन पर जो है वेरीफाई your email address. तो जो आपने ईमेल एड्रेस डाला है वहां पर एक OTP आ जाएगा। गेट OTP करने के बाद उस OTP को डालिए, अप्रूव करिए और आप आ जाएंगे इस पेज पर। जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तो स्पेशल ऑफर चल रहा है upstox के द्वारा कि आप साइन अप कर सकते हैं पूरी तरह फ्री में, वरना जनरली upstox का जो साइन अप का ऑप्शन होता है वो 249 रुपीज से शुरू होता है। अगर आप बाद में देख रहे हो तो शायद ये 249 दिखा रहा हो, या फिर आप लिमिटेड ऑफर के दौरान देख रहे हैं तो आपको फ्री में नजर आएगा। तो पहला वाला ऑप्शन है उसको साइन अप फ्री कर लीजिए। उसके बाद आपको ऑप्शन क्लियरली आपके स्क्रीन पे निकल के आ जाएगा, congratulations your plans are on the way. इसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट पर करना है और वहां पर आप देखेंगे आप दूसरे तरीके से F&O and other segment में ट्रेड करना चाहते हैं या फिर आप उसको बाद में करना चाहेंगे। मैं आपको at this point of time suggest करूंगा कि आप नो I do later कर सकते हैं, क्योंकि ये आप बाद में भी कर सकते हैं। IPO, digital gold stocks के लिए आपको इतना करना ही इनफ है। आगे बढ़ते ही आपके पास फाइनल ऑप्शन आ जाएगा ई सिग्नेचर का, क्योंकि जो ई सिग्नेचर है वो आधार के द्वारा आपका होने वाला है। तो सबसे पहले इस टैब पे आने के बाद e sign with Aadhaar OTP पे टैप करिए। यहां पर टैप करने के बाद आप देखेंगे कि आपके पास ई साइन now का बटन आ जाएगा, उसको टैप करिए। टैप करने के बाद NSDL जो गवर्नमेंट की वेबसाइट है आधार की, वहां पर आप पहुंच जाएंगे। वहां पर पहले आपको I agree वाले टैब पे टैप करना है, अपना आधार नंबर डालना है और OTP को मांगना है। जैसे ही आप इस OTP को मांगेंगे, आपके मोबाइल नंबर जिस पर रजिस्टर्ड है, आपका आधार के साथ लिंक है, वो आ जाएगा। वेरीफाई OTP कर लीजिए। जैसे ही आपने वेरीफाई कर लिया OTP, आपका ई साइंड फॉर्म जो है वो upstox के साथ सबमिट हो गया और आपका एप्लीकेशन स्टेज जो है वो कंप्लीट हो गया। अराउंड 3 दिन में आपका एप्लीकेशन अप्रूव हो जाएगा और आपको अपना लॉगिन का details in terms of login name and password आपके रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस पर आपको आसानी से मिल जाएगा। अब आप आसानी से लॉगिन कर सकते हैं और आईपीओस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, स्टॉक्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस पूरे प्रोसेस के लिए आपको जो लिंक लगेगा वो डिस्क्रिप्शन में, जाइए डिस्क्रिप्शन में टैप करिए और इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लीजिए। अगर आप लिमिटेड ड्यूरेशन के दौरान देख रहे हैं तो ये आपको पूरी तरह फ्री मिल रहा है। रजिस्टर कर लीजिए। इसके कुछ एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस होते हैं बट वो काफ़ी नॉमिनल होते हैं अगर आप रेगुलरली इस अकाउंट को यूज़ करेंगे तो। डेफिनेटली इसको चेक करिएगा। अपना अकाउंट एक डिस्काउंट ब्रोकर के साथ खोल सकते हैं जहां पर आपकी AMCs काफ़ी कम होती हैं, आपके ब्रोकरेजेस काफ़ी कम होते हैं, तो डेफिनेटली इसको एक्सप्लोर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने का इससे ज़्यादा बेहतर अपॉर्चुनिटी इस वक्त नहीं होगा। Thanks for watching this video for so long and definitely share it with your friends. Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा and bye bye.